Welcome to THE PRAYAGRAJ INSTITUTE. आज हम लोग बात करेंगे 20 और 21 को पटवारी एग्जाम में आए हुए प्रश्नों के बारे में। हमारे सामने जो पहला फैक्ट है, पहला फैक्ट यह है कि मध्य प्रदेश का पहला शैलाश्रय एवं शैल चित्र कहाँ पे है? तो ये आपको मिलेगा भीमबेटका में। किस बल की वजह से मनुष्य पृथ्वी पर चल पाता है? तो वह है गुरुत्वाकर्षण बल। गुप्तकालीन द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के क्या कहलाते थे? तो वो चांदी के सिक्कों को रूपक बोला जाता था। अगला प्रश्न, माइक्रोसॉफ्ट में स्विच किस पीढ़ी में आया था? तो स्विच की बात आई थी चौथी पीढ़ी में, फोर्थ जनरेशन। मध्य प्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष का नाम पूछा गया था आपसे, तो वर्तमान में गिरीश गौतम जी जो हैं वो मध्य प्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष हैं। चंद्रकांत पंडित किससे संबंधित हैं? तो चंद्रकांत पंडित संबंधित हैं क्रिकेट से। अगला प्रश्न, प्रक्रिया संकल्पना को किस देश से लिया गया है? तो प्रक्रिया मतलब प्रोसेस की बात की जा रही है, ड्यू प्रोसेस की बात की जा रही है, ठीक है, तो ये है जापान। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन सी, और विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। चंद्रगुप्त महल कहाँ है? तो पाटलिपुत्र। अगला प्रश्न, मलेरिया कैसे होता है? मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। अनुच्छेद 331 किससे संबंधित है? तो ये है राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन समुदाय के लोगों को लोकसभा में दो सदस्यों को नामित कर सकते हैं अनुच्छेद 331 के तहत, जो कि वर्तमान में अब इसे हटा दिया गया है। पानी से होने वाली बीमारी कौन सी होती है? तो जो ऑप्शन था उसके हिसाब से हैजा और टाइफाइड बुखार, ये पानी से होने वाली बीमारी है। अगला प्रश्न, भूकंप की तरंगे कहाँ से निकलती हैं? तो भूकंप ज्वालामुखी विस्फोट, बड़े भूस्खलन, पृथ्वी के अंदर मैग्मा के हलचल, कम आवृत्ति के ध्वनि ऊर्जा वाले मानवकृत विस्फोटों से उत्पन्न होती है। तो ये इस तरह के ऑप्शंस होंगे, तो ऐसा उसका उत्तर बनता है। भारत में सबसे ज्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? तो ये है एलुवियल सॉइल, जलोढ़ मृदा। झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित हैं? तो क्रिकेट से। अगला प्रश्न, जल जनित रोग कौन सा है? तो वाटर बॉर्न डिजीज की नाम पूछा गया है, तो दस्त, पेचिस, पोलियो और मेनिंजाइटिस, ये जो है वाटर बॉर्न डिजीज है। चतुर्भुज मंदिर कहाँ है? तो खजुराहो में। भूकंप की कौन सी तरंगें पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती हैं? तो प्राथमिक पी वेव। नेक्स्ट, उज्जैन में सबसे पहले शून्य का उपयोग किसने किया था? तो ये थे ब्रह्मगुप्त। पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और किसके बीच? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच 1526 में लड़ा गया था। प्रच्छन्न बेरोजगारी या डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट की बात की जा रही है, तो ये जो है प्रच्छन्न बेरोजगारी तब होती है जब किसी व्यवसाय में अपेक्षा से अधिक श्रम लगा हुआ होता है।
अगला, भारत में रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो यह है काली मिट्टी। मध्य प्रदेश में ताजमहल कहाँ पर स्थित है? तो भोपाल में। यह हमारे करंट अफेयर के वीडियो में भी ये प्रश्न था। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा निरक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो मध्य प्रदेश में कम साक्षरता दर वाला जिला जो है अलीराजपुर है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे निरक्षरता, सबसे ज्यादा निरक्षरता इलिटरेट लोग का है। तो इसको हम दूसरी तरीके से बोल सकते हैं कि सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो ये है अलीराजपुर, जहाँ की साक्षरता लिटरेसी रेट मात्र 36.1 प्रतिशत है। इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट, रावण की पत्नी का संबंध कहाँ से है? तो मंदसौर से। तो रावण की पत्नी का नाम था मंदोदरी, तो मंदोदरी जो थी वो मंदसौर जिले से थी। एड्स होने पर कौन सी कोशिकाओं पर ज्यादा असर होता है? तो टी कोशिकाएं सेल्स, ठीक है, तो टी सेल्स पे ये अटैक करता है। कैल्शियम, पोटेशियम, खनिज लवण, नमक आप भोजन के रूप में लेते हैं, तो यह क्या है? ये जो है इस प्रश्न को नेग्लेक्ट करते हैं, ये जो है वो मिनरल्स में आते हैं, ना कि प्रोटीन में। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। कंप्यूटर के पितामह चार्ल्स बेबेज को बोलते हैं। मध्य प्रदेश में साक्षरता दर सबसे ज्यादा, यहाँ पे हाईएस्ट लिटरेसी रेट पूछा जा रहा है, तो ये है जबलपुर में 81.1% ये लिटरेसी रेट है। यहाँ पे तवा बांध पर जाना हो तो आपकी जिले से गुजर कर जाएंगे तो तवा बांध मिलेगा आपको होशंगाबाद में। भारत का सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व असम में डुबरी शेखवा जो है वो सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व है। अगला प्रश्न, इनमें से किस में कार्बन पाया जाता है? तो हीरा में भी पाया जाता है, ग्रेफाइट में भी पाया जाता है और कार्बन तो है, तो ये सभी, तो हीरा और ग्रेफाइट। और अपर रूप भी है कार्बन का, अगर आपसे अपर रूप पूछा जाए, एलोट्रॉप पूछा जाए, तो वो है हीरा और ग्रेफाइट। कैल्शियम कार्बोनेट किसे कहते हैं? तो कैल्शियम कार्बोनेट का यह सूत्र है C A C O three. W W T का फुल फॉर्म पूछा गया था आपसे, तो ये है वर्ल्ड वाइड टेक्नोलॉजी। तो डब्ल्यू डब्ल्यू टी है क्या? World wide technology. नेक्स्ट, विद्युत आवेश पर एस आई मात्र क्या होता है? ये होता है कुलाम। मध्य प्रदेश में शारदा देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये है मैहर शहर में। पांडवों ने अपने गुप्त ज्ञान, गुप्त अज्ञात वनवास कहाँ बिताया था? तो मत्स्य जनपद की राजधानी विराट नगर में, ठीक है, इसको याद रखिएगा। जो 16 जनपद थे उनमें से ये। लैपटॉप किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो ये नोटबुक कंप्यूटर है। नेक्स्ट, भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो 23 मार्च 1931 को। सिंधिया साम्राज्य के समय ग्वालियर राजधानी कब बनाई गई थी? तो 1810 में। सरस्वती का पर्यायवाची क्या है? तो शारदा। ये हमारे प्रार्थना में भी आता है ये सब, शारदा। नेक्स्ट, मौर्य वर्ष किसके बाद समाप्त हो गया था? तो बृहद्रथ बृहदराज जो है वो अंतिम मौर्य शासक था, जिसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने की थी और शुंग वंश की स्थापना हुई थी। भारत के वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? ये है राजीव कुमार। ये 25वें चुनाव आयुक्त है, मुख्य चुनाव आयुक्त। कीबोर्ड कौन सी डिवाइस है? तो कीबोर्ड जो है इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट, जय विलास महल कहाँ पर स्थित है? तो ग्वालियर में। वर्षा वर्मन को एकलव्य पुरस्कार मिला था 2013 में। ये देखिए, इतने पुराने करंट अफेयर भी पूछा जा रहा है। ताप बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव पर क्या असर पड़ेगा? तो ताप बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव जो है वो घटता है, ठीक है। बोरी अभयारण्य कब स्थापित किया गया था? तो बोरी स्थापित किया था 1865 में। नेक्स्ट, ब्रिटिश भारत का अंतिम वायसराय कौन? तो लॉर्ड माउंटबेटन। सिंधु घाटी में चावल के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो चावल मिलता है लोथल से। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, ठीक है, तो बहुआयामी गरीबी सूचकांक में कौन सा राज्य पहले नंबर पे है? तो ये है बिहार। तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में अगर राज्यों की बात किया जाए तो उसमें बिहार नंबर वन पे है। धनखड़ मौत मामले में किस ओलंपिक चैंपियन को रेलवे ने अगले आदेश तक निलंबित कर दिया है? सुशील कुमार। जल को शुद्ध करने के लिए किस केमिकल का उपयोग किया जाता है? तो क्लोरीन का यूज किया जाता है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, तो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, तो ये है 12 अप्रैल 2005। नेक्स्ट, पैरा स्विमर सत्येंद्र सिंह लोहिया को प्रतिष्ठित तेनजिंग नोर्गे पुरस्कार कब मिला था? तो ये मिला था 29 अगस्त 2022 को। उद्योगों से निकलने वाले प्रदूषण को क्या बोलते हैं? तो ये होता है एयर पॉल्यूशन, मेनली होता है एयर पॉल्यूशन, ठीक है। तो गुप्त साम्राज्य का पतन किसने किया था? तो गुप्त साम्राज्य का पतन हुणों ने किया था। होलकर स्टेडियम इंदौर की स्थापना किसने की थी? तो 1926 में, ध्यान दीजिए 1926 में महाराजा यशवंत राव होलकर ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट, गैल्वेनाइजेशन करने पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो इसमें यूज होता है जिंक, और जिंक का एटॉमिक नंबर होता है 30। रूप सिंह स्टेडियम में पहला मैच कब हुआ था? तो ये हुआ था 22 जनवरी 1988 को, और यह स्टेडियम है ग्वालियर में, और यह स्टेडियम संबंधित है क्रिकेट से। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 किससे संबंधित है? जीवन का अधिकार, राइट टू लाइफ। जीन्स किसके बने होते हैं? तो डीएनए, बेसिकली इसमें डीएनए होते हैं। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में 2020 में कितने लोग को पंजीकृत बेरोजगार थे? ये अच्छा क्वेश्चन है भाई साहब, 30 लाख, ठीक, उनमें से हम आप एक हैं। चक्रव्यूह चरुआ मंदिर से संबंधित शिलालेख है, मोढ़ी लिपि के शिलालेख। एक एटीपी में कितनी कैलोरी होती है? तो ये कैलोरी होती है 7.3 किलो कैलोरी एक एटीपी में, और एटीपी का फुल फॉर्म है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। मेघा परमार, मेघा परमार का संबंध किससे है? तो यह है पर्वतारोही। नेक्स्ट, विश्व सांख्यिकी दिवस कब गठित किया गया था? तो ये है 20 अक्टूबर 2010 से मनाया जा रहा है, ठीक है। दाब का सूत्र, तो दाब का सूत्र होता है, दाब मतलब प्रेशर, प्रेशर बराबर होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, इसको याद रखिएगा, ठीक है, बल अपान क्षेत्रफल। अगला प्रश्न, ग्वालियर के मंदिर में कौन सी लिपि प्राचीन उत्तर गुप्त लिपि आपको देखने को मिलेगी? वायुमंडल में कितने प्रतिशत ऑक्सीजन उपस्थित है? तो 21 प्रतिशत। दाब का एसआई मात्रक पूछ लिया गया था, तो यह है पास्कल। ध्वनि को मापने की इकाई डेसिबल है। मनुष्य के सामान्य स्वास्थ्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? तो ये है 25 सेंटीमीटर। बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो यह है होशंगाबाद में। उत्तक किसके मिलकर बने होते हैं? तो कोशिकाओं का समूह उत्तक कहलाता है। अम्ल अम्ल में, अमीनो अम्ल में कौन से समूह से संबंधित है? तो यह है amine and COH carboxylic group. तो और बेसिक जो फार्मूला होता है ये होता है कुछ इस तरीके से अमीनो अम्ल का फार्मूला, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, तानसेन समारोह कहाँ पर आयोजित किया जाता है? तो ग्वालियर में। हृदय कौन से ऊतकों से बना होता है? तो पेशी मस्कुलर टिश्यूज होते हैं हृदय में। हवा में सबसे प्रचुर घटक कौन सा है? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन सबसे ज्यादा होता है, लगभग 78% मात्रा नाइट्रोजन की होती है। मध्य प्रदेश में कितने आयुध आयुध कारखाने हैं? ठीक है, तो ये है, इनकी संख्या है छः। किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? तो ये थी ये एंथ्रासाइट। एफ ए टी का पूरा नाम पूछा गया था, तो ये file allocation table. Next, M S Office क्या है? ये है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। महाराष्ट्र में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह कुल कितने हैं? इनकी संख्या है तीन। भारत और श्रीलंका, भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा युद्ध अभ्यास होता है? तो स्लीनेक्स, स्लीनेक्स। नेक्स्ट, किन अन, किस अनुच्छेद में कृषि को छोड़कर सब पर कर लगाए गए हैं? तो यह है 246। किस देश का कोई लिखित संविधान नहीं है? तो यह है ब्रिटेन। असीरगढ़ के किले में सबसे ऊपर जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो ये है आदिल शाह चतुर्थ। Next, upper lake boat, upper lake boat club Madhya Pradesh में भोपाल में स्थित है। सतपुड़ा की रानी पंचमढ़ी को बोलते हैं। और भारत में कितने महारत्न कंपनी है? तो आज की डेट में बारह हैं। नेक्स्ट, तक्षशिला किस महाजनपद की राजधानी है? तो यह है गांधार। स्टोरेज डिवाइस है तो आप कितने गीगाबाइट तक स्टोर कर सकते हैं? तो डीवीडी एक स्टोरेज डिवाइस है, इसमें अधिकतर 17.08 गीगाबाइट तक डाटा स्टोर किया जा सकता है। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका उपयोग होता है? तो वैक्यूम ट्यूब और वॉल। नेक्स्ट, नवरात्र में कौन सा समास है? यह है द्विगु।
ओके, आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु क्रमांक का आकार, परमाणु का आकार जो है वो घटता है। नेक्स्ट, ध्रुवीय ज्योति का घर कहलाता है, ठीक, तो ये है वायुमंडल का ऊपरी भाग। गणगौर नृत्य, गणगौर नृत्य श्योपुर में कब मनाया जाता है? तो ये है चैत्र मास में। सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप। नेक्स्ट, सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और किसके बीच? तो ये होता है सिंगापुर। पुस्तक मेज पर रखिए, इनमें से कौन सा कारक है? अधिकरण कारक है। गर्मियों में रोज नहाया जाता है, ये कैसा वाच्य है? तो ये है भाववाच्य। अगला प्रश्न, जो प्रमाण करने योग्य हो उसके लिए एक शब्द है प्रणमय, प्रणमय। नेक्स्ट, जड़ काटते जाएं पानी देते जाएं, ये क्या है? लोकोक्ति है। हे एवं अजी किस प्रकार के कारक हैं? संबोधन कारक है। हर्ष, यातना, पीड़ा, खेद, उपरोक्त में से कौन सा असंगत है? हर्ष। क्यों? क्योंकि ये पॉजिटिव वर्ड है हर्ष। नेक्स्ट, सॉरी, तो ये कुछ जो प्रश्न पूछे गए थे आपसे 20 और 21 तारीख को, उनका ये संकलन था। ये वीडियो कैसा लगा, जैसा भी लगा आप कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।